चमकी बुखार को लेकर लोगों के मन में अलग-अलग विचार धाराय बन गई हैं लोग चमकी बुखार को लेकर बहुती जादा भैबीत दिख रहे हैं आज हम आपको चमकी बुखार के लक्षण वा कारण बताएंगे और इससे बचने के उपाई चमकी बुखार से बच्चो को बचाने के लिए बच्चो को धूप से दूर रखें अधिक से अधिक पाने का सेवन कराएं हलका साधारन खाना खिलाएं बच्चो को जंग फूट से दूर रखें लीची ना खिलाएं रात को खाने के बाद थोड़ा मीठा जरूर खिलाएं घर तो कि शरीर में पानी की कमी ना होने दे अधिक से अधिक पानी को पिलाएं और उसमें हो सके तो गुलुकोस डाल कर पिलाएं अगर गुलुकोस नहीं हैं तो बच्चों को नीबुचीनी पानी में घोल कर पिलाएं चमकी भुखार के लक्षन होते हैं यह अगर आपको इन में से कोई भी लक्षन अपने बच्चों के अंदर दिखाई दे तो डौक्टर के पास जाकर तुरंथ ही जला मश्वरा करें अचानक तेज बुखार आना हाथ पैर में अकर आना टाइट हो जाना बेहोश हो जाना बच्चों के शरीर का चमकना शरीर का पना शरीर पे चकता निकलना गुलकोस का शरीर में कम हो जाना शुगर कम हो जाना इतियादी यह बिमारी दस साल तक के बच्चों को अधिक अटेक कर रहा है आप अपने बच्चों का पूरा ध्यान तो शेग्र अस्पतार पहुंचे डॉक्टर से संपक करें जागरुकता फैलाने में आप सहयों करें और अधिक से अधिक शेयर करें अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले